उसका ये 19वा लेक्चर है और ये भूगोल का पहरा लेक्चर है जियोगर्फी का, इसमें हम उत्तर प्रदेश के जो फिसिकल फीचर है, जिने रिलीफ फीचर बोलते हैं, यानि कि उत्तर प्रदेश कैसा है दिखने में, महाँ पे पहाड़ है, मैदान है, पढ़ार है, ये इ इससे पहले हम उत्तर परदेश की जो भूमी है जो भूगोल है भूभाग है उसके बारे में जिक्र करें पहले ये देखते हैं कि उत्तर परदेश के जो नेपाल है उससे कितने डिस्टिक्ट लगते हैं आप यहाँ पर देख सकते हो कि यह उत्तर प्रदेश है और यहाँ पर यह ऐसे नेपाल है. तो यह वाले जो सारे डिस्टिक्ट हैं यह मैं अगर पश्चिम से पूर्व की तरफ जाऊं तो सबसे पहले पिलभीत, फिर लखिमपूर खीरी जिसे हम खीरी भी बोलते हैं, फिर है भारिच, फिर श्रावस्ति, उसके बाद बलरामपूर, फिर है सिधार्तनगर और फिर है म महराज गंज, तो यह वो साथ जिले हैं उत्तर परदेश के जो की, जो लगते हैं नेपाल से, इनको कोश्चिन किस तरह से आ सकता है, या तो आपको चार जिले दे देंगे, पूछेंगे इनमें से नेपाल से कौन सा लगता है, या तो सवाल इस तरह से आ सकता है, या फिर उनको आपको पूर्व से पश्चिम या पश्चिम से पूर्व की तरफ लगाना पड़ेगा तो इनका कोई आफ फॉर्मला बना के नियाद कर सकते हैं जैसे PK-BSBSM इस तरह से भी याद रख सकते हैं पिलभीत से जो महराज गंज तक उत्तर परदेश नेपाल से लगता है उत्तर परदेश जो है ये प्राचीनतम भूखंड गौणवाना लेंड का एक भाग है पहले ऐसा माना जाता था कि पूरी जो धर्ती है उस पे जो जमीन वाला इलाका है पानी वाला नहीं जमीन वाला वो एक है और इसके दो हिस्से थे एक तो था अंगारा लेंड और दूसर था गौणवाना लेंड सो उत्तर परदेश किसका हिस्सा था अंगारा लेंड का या गौणवाना का सो ये था गौणवाना लेंड का एक भाग ये याद रखिए ये सीधा MCQ में पूछ सकते हैं उत्तर परदेश राज्ये की सबसे लंबी सीमा मध्य परदेश के साथ लगत ये फिर उत्राखंड आ जाता है इस सेरिया में तो ये हिमाचल से सिर्फ एक छोटी सी सीमा लगती है साहरनपूर की बस क्यानि उत्तर परदेश का सिर्फ एक ही जिला है जो हिमाचल परदेश से टच होता है और वो है साहरनपूर और वो भी बहुती छोटी सी, बिलकुल नाम मात्र बस टच करता है हिमाचल को तो सबसे छोटी सीमा हिमाचल के साथ है और सबसे लंबी सीमा मद्य परदेश के साथ है अगर हम पूछें कोश्चन में कि उत्तर परदेश का कौन सा ऐसा जिला है जिसकी सीमा सबसे ज़्यादा राज्यों के साथ लगती है तो आप यहाँ पे देख सकते हो यह है सोन भद्र सोन भद्र की सीमा किसकी साथ लगती है इधर बिहार में फिर जारखन और चतिसगड और यहाँ पे जारखन शतिसगड और जारखन के साथ सीमा अलगती है हर्याना हिमाचल और उत्राखंड और यहां पे हम देख सकते हैं सहरनपुर इस तरफ हर्याना उपर हिमाचल और इधर उत्राखंड सबसे ज़्यादा शेत्रफल वाला जिला है लखिमपूर खीरी और दूसरा सबसे ज़्यादा शेत्रफल वाला जिला है सोन भद्र यानि कि सबसे बड़ा डिस्टिक्ट कौन सा है उत्तर परदेश का लखिमपूर खीरी एरिया की बात करें शेत्रफल की बात करें और दूसरे क्या क्या है तो काफी interesting है ये क्योंकि हमारा जो उत्तर भारत है ये वाला सारा पहाड़ी लाका है ये फिर ये हिमाचल उत्तरा खंड ये सब भी पहाड़ी है उसके बाद ये नेपाल है तो नेपाल भी पुरा पहाड़ी है लगबग फिर ये हमारे हिमाल्यक वाला एरिया है यानि पहाडों वाला एरिया है जिसमें मुखेत हिमाल्य है और कुछ पहाड ऐसे हैं जो हिमाल्य के नहीं है जैसे ये वाले जो पहाड हैं ये हिमाल्य के नहीं है मैं इन्हें कलर कर रहा हूँ इधर वाले जो ये पहाड हैं इनें बोलते हैं कारा कोरम के पहड ये हिमालय का हिस्सा नहीं है और इधर वाले जो है ये है लदाक श्रिंखला लदाक इनें हम ट्रांस हिमालयाज भी बोलते हैं क्योंकि ये हिमालया के उपर है अंग्रेजी में बोलते हैं ट्रांस हिमालयाज और इसी तरह अगर हम बात करे तो नेपाल में तो जरूर हिमाले हैं, लेकिन नेपाल के उपर जो यह इलाका है, जिसे हम बोलते है तिबबत, तो तिबबत के अंदर भी यह कुछ पाहड़ है, जिने हम बोलते हैं केलाश के पाहड़, केलाश पर्वत, कैलाश परवत है तिबबत में तिबबत पे चाइना का अधिपत्ते है चाइना ने अधीन ने कर रखा है तिबबत को तो कैलाश परवत भगवान शिव का घर माना गया है हमारे ग्रंथों में हमारे ट्रडिशन में हिंदु धर्म में कहा गया है कि जो भगवान शंकर है भगवान शिव वो कैलाश में रहते थे ये है कैलाश परवत और इनी के पास से ये है एक जील जिसे बोलते हैं कैलाश मानसरोवर ये भी है तिबबत में और ये भी हिमाले में नहीं है आप देख सकते हो हिमाल्य तो नीचे की तरफ है यहाँ पर यह हिमाल्य है अब हिमाल्य के नीचे अगर हम बात करें तो मैदान वाला इलाका आता है जिसमें मुखेते तीन तरह के मैदान है यह जो नंबर एक है यह है पंजाब के मैदान जो कई नदियां है यहाँ पर जैसे सतलुज नदी है, ब्यास नदी है, जो पाँच जिने साहिक नदियां बोलते हैं सिंदु नदी की वो सब यहां पे भैती है, जहलम नदी, सतलुज नदी, ब्यास नदी, चेनाब नदी, इतियादी, फिर है ये वाला इलाका, दो नमबर पे, ये जो इलाका है ये गंगा और आप देख सकते हो कि उत्तर परदेश का जातर जो हिस्सा है वो गंगा का मैदान है। फिर अगर हम असाम की तरफ आ जाएं तो ये है भर्मपुत्र अ का मैदान सो ये हमारा मैदान वाला इलाखा है जो खेती के लिए जा न जाता है पंजाभ, हर्याना, उत्तर परदेश ये गड़ हैं भारत में, खादे उत्पादन के, अगर हम यहाँ पे देखें, तो उत्तर परदेश का ये एरिया है, नीचे, नेपाल से लगता हुआ ये एरिया है, और ये जो परवतों की श्रिंखला है, ये बस समझ लीजे, उत्तर परदेश में टच कर रही है, ये उत्तर बना के दिखाता हूँ आपको, जो सबसे उपर की तरफ हैं, उन्हें बोलते हैं महान हिमाल्य, यानि इंग्लिश में बोलते हैं ग्रेटर हिमाल्य, इनकी उचाई बहुत ज्यादा है, जो बड़ी-बड़ी चोटिया है परवत की सब इसमें आती है, जैसे कंचन जंगा, ज लेसर हिमाल्य, और सबसे बहार वाले, यानि सबसे नीचे की तरफ, सबसे दक्षण की तरफ जो हैं, इन्हें बोलते हैं शिवालिक, तो मैं अगर एक इनकी रूप रेखा बना के दिखाऊंँ आपको, सबसे उपर वाले जो हैं, ये हैं ग्रेटर हिमाल्य, उसके नीचे व इससे आपको समझना असान हो जाएगा ये है महान हिमाले ये है मिडल या मध्य हिमाले और ये है शिवालिक सबसे बड़ा जो डिफरेंस है वो ये है कि जो ग्रेटर हिमाले है उनकी उचाई बहुत जादा है उससे कम है मिडल हिमाले और उससे कम है शिवालिक की दूसरा ये बने कैसे, तो जब greater हिमालिया बन रहा था, तो यह fold mountain है, यानि कि यह पूरे एकदम से तो बने नहीं, परत बाइ परत, layer by layer बने है, fold mountain, हिमालियास को हम new fold mountain बोलते हैं, new fold mountain, और जो अरावली के पहाड हैं, जो दिल्ली, राजस्थान, गुजरात वगरा में जाते हैं, इन्हे सबसे पुराने पहाड माने जाते हैं, दुनिया में अरावली के पहाड, और सबसे नए माने जाते हैं, हिमाले के पहाड, क्या हिमाले सबसे बड़ी परवत शिंकला है, दुनिया की, नहीं, सबसे बड़ी परवत शिंकला है, एंडीज के पहाड, जो दक्षिन अमरीका में जैसे ये बन रहें परत बाय परत, इनसे जो sediment है, वो deposit होते गए इनके side में, और बन गए middle हिमालिया, और जब middle हिमालिया बन रहे थे, तो उनसे जो टूट टूट के चीज़े गिरती गई side में, उनसे बन गए शिवालिक, तो ये clear है आपको, greater हिमालिया, middle हिमालिया और शिव का कुछ हिस्सा टच करता है, तो अगर हम उत्तर प्रदेश को देखें यहाँ पे, तो ये जो है, ये है greater हिमालिया, ये है middle हिमालिया, और ये है शिवालिक, यानि शिवालिक जो है, इसका कुछ हिस्सा उत्तर प्रदेश को टच करता है, उत्तर में, और अगर हम देखें, तो ये जो शिवालिक है, जब ये खतम होते हैं, यहाँ पे, तो इनकी जो फुठिल है, फुठिल मतलब जहां हिमाले परवत खतम हो रहा है, जहां शिवालिक खतम हो रहा है, Foothills of Shivalik इन्हें बोला जाता है तरई Region तरई Region अब मैं इसको एक डियाग्राम में बना के दिखाता हूँ ये देखो ये एक पहाड है ठीक है? Shivalik का पहाड माल लेते हैं से और ये धीरे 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 खतम हो रहा है धीरे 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 जमीन पर बिल्कुल पहुँच गया है कभी भी पहाड इस तरह से नहीं होता जैसे हम डियाग्राम में बनाते हैं ये तो pictorial representation होता है पहाड अराम अराम से खतम होता है धरती में वो मिल जाता है जब हम पहाड से आप जानते हैं पहाड के उपर तो खेती हो नहीं सकती क्योंकि जलवायों भी अनुकूल नहीं होती मिट्टी भी नहीं होती हाँ पर जो अनुकूल है और पत्थर बहुत ज़ादा होते हैं बड़े बड़े पाशान होते हैं तो जो पहाड का, जब पहाड खतम ही हो रहा है, जब वो जमीन पे आने ही वाला है, तो उससे पहले आपको यहाँ कंक्रीले पत्थर मिलेंगे बहुत सारे, बहुत सारे बड़े-बड़े पत्थर मिलते हैं, जिने हम अंग्रेजी में बोलते हैं, बोल्डर, क्या बोलते हैं, B-O-U-L-D-E-R-S Boulder और आप ये भी जानते हैं कि ज़्यादा तर जो नदियां होती है वो भी पहाड से ही निकलती है पहाड पे बरफ जमी होती है एक हाइट के बाद एक minimum हाइट ले लो तो उसके उपर बरफ जमी होती है और जब ये भरफ तूटके गिरती है पानी में तैरती है इसे बोलते हैं हिमनद यानि की Glacier और यहीं से नदिया निकलती है तो इसमें जो समझने वाली बात यह है वो ये है कि पहाड से जब नदिया नीचे आती है तो ये जो इलाका है इसे जिसमें पत्थर बहुत जादा रहते हैं यहाँ पे खेती संभव नहीं हो पाती क्योंकि पत्थर बहुत जादा है इसे बोलते हैं भाभर क्या बोलते हैं भा भर भा भर इसको ऐसे याद रख लो जैसे वो एक मुगल राजाता ना बाबर तो बाबर को भा भर कर दो यानि भाबर में केती संभव नहीं है बड़े बड़े पत्थर है इसमें और यहाँ पे जो नदी है वो उसके उसमें आप देखोगे तो नदी के ऊपर भी आपको पत्थर नजर आएंगे यानि नदी की सतय आपको नजर नहीं आएगी याँपे एक नदी जिसे कहते हैं कि एक प्रॉपर सतय बनानी पाएगी क्योंकि पत्थरों के बीच में से वो भैती जाएगी जब आप उसके नीचे आएंगे जब बिल्कुल आप फुट हिल्स पर आ चुके हैं फुट हिल्स मतलब जो बिल्कुल जहाँ जो पहाड़ी है वो खतम हो रही है तो वहाँ पे जो इलाका है नदिया क्या करेंगी जब यहाँ पे बहेंगी तो साथ में यहाँ पे दलदल बना देंगी दलदल यह इलाका यहाँ पे नमी बहुत ज़्यादा होगी पानी बहुत ज़्यादा होगा और मिट्टी सारी यहाँ पे डिपोजिट हो जाएगी इस एरिया को बोलते हैं तरई समझ में आया भाबर और तरई में क्या फरक है भाबर जो है वो थोड़ा सा उचा इलाका है भाबर के बाद तरई है और फिर फाइनली मैदान वाला इलाका है यानि कि अगर हम हाइट देखें तो सबसे ज़्यादा किसकी है सबसे अधा हाइट होती है पहाड की पहाड के बाद भावर वाला जो अलाका है उसकी भावर के बाद ये ज़्यादा उचाई पे है भावर फिर इससे कम उचाई पे है तरही और उससे कम उचाई पे है मैदान जो प्रॉपर मैदान आ गए अब और मैदान में दो तरह की सरंचना होती है एक जहां पे नदी जाती है वो और एक जहां नदी नहीं जाती है वो तो जहां नदी जाती है उसको बोलते है खादर और जहां नदी नहीं जाती है उसे बोलते है बांगुर तो भाभर और बांगुर में confused नहीं होना है बहुत ही असान है यह समझना, सबसे पहले भाबर है, फिर है तरई, तरई में अच्छी खेती होती है, यहाँ पानी की मात्रा भी काफी जादा रहती है, बारिश भी बहुत होती है यहाँ पे, और उसके बाद मैदान वाला इलाका है, तो यह clear है आपको यहाँ तक, अब सवा यह है कि खादर और बांगुर में क्या फरक है, देखिए, यह एक नदी है, यह डियाग्राम देखिए, इसमें यह जो है, यह एक नदी है, और यह दूसरी नदी है, ठीक है, यह नदी बहरी है, इस तरफ, ठीक है, इस तरफ, उपर से नीचे की तरफ माले लेते हैं, दो न तो जो द्वाब वाला जो इलाका है यहां पे जो मैदान है उसे बोलते हैं भांगर या भांगुर कुछ भी बोल सकते हो भांगुर या भांगर और जो नदी जहां पे जाएगी तो नदी अपने साथ मिट्टी लेके जाएगी और वो उस मिट्टी को डिपोजिट कर देगी इन एरियास में, जहां पे ये जाके टकडाएंगी, जहां जारी है फाइनली, और ये वाला जो इलाका है, जहां पे नदी पहुंच रही है, और जहां पे नदी इसको फ्लड कर देתी है, फ्लड मतलब जहां नदी का पानी पहुँचता है, उस एरिया को बोलते हैं, खादर, यानि खादर और बांगर में सबसे पहला फरक क्या है कि खादर जो है वो low areas of the valley में होता है यानि अगर कोई घाटी है अगर कोई घाटी है मानलो घाटी कैसी होती है दो पहाड के बीच में जो area होता है ये V-shape इसे बोलते हैं घाटी अब अगर नदी यहाँ पहुँचेगी म एक bar type आ जाएगी यहाँ पर इस area को flood कर देगी तो flooded area को बोलते है खादर इसका फायदा ये है कि जो खादर है ये हर बार flood होता है अब मानलो ये area है खादर का यहाँ पे नदी आई नदी जो खादर में मिट्टी थी उसको अपने साथ भागे ले गई और जो खुद अपने साथ मिट्टी लाई थी उसको यहाँ पर deposit कर दिया फिर अगले साल फिर ये होगा यानि खादर के area में जो मिट्टी होती है खादर के area में जो मिट्टी होती है वो हर साल नई हो जाती है क्योंकि यहाँ पर नदी हर बार आके इस area को flood कर देती है इस वज़े से हर बार नई म और बांगर को बोलते हैं Old Alluvium, क्योंकि बांगर वो एरिया है जो नदियों के बीच का इलाका है, तो यहाँ पे जो मिट्टी है वो वही रहती है सालों साल, इसलिए जो बांगर है वो उतना ज्यादा फर्टाइल, उतना ज्यादा उपजाओ नहीं होता जितना खादर होता है खादर वो एरिया है जहाँ पे नदि का पानी पहुचता है, नदी इसको flood करती है, flood करती है तो क्या होता है? जब नदी यहां के टकराती है तो यहां पे जो मिट्टी के कन है वो और छोटे हो जाते हैं और भांगर जो है यहां पे मिट्टी के कन comparatively बड़े होते हैं क्योंकि यहां पे पानी सीधा के टकराता नहीं है यानि कि इनका जो टेक्चर है वो कोरसर होता है यानि मिट्टी के कन मोटे होते हैं और यहाँ पे मिट्टी के कन कैसे होते हैं fine काफी fine काफी पतले काफी ज़्यादा छोटे यह clear आपको तो खादर जो है वो low areas of the valley में होता है low area बिल्कुल घाटी के जो सबसे निचला हिस्सा है जहाँ पे हर साल flooding होती है और यह ज़्यादा fertile होता है क्योंकि हर साल यहाँ पे नया जलोड़क आके नदी बिचाती है और बांगर जो है यह कम fertile होता है खादर के comparison में तो इतना आपको clear है तो यह बड़ा असान है फिर और मैंने आपको यह बताय था सबसे ज़्यादा जो उचाई होगी किसकी होगी भाभर भाभर के बाद होगी तरई और फिर बांगर और फिर खादर तो इसी सीरीज में होगा यह और अगर मिट्टी का साइज देखूँ तो भाभर में तो बहुत ही बड़े बड़े पत्थर ही है ठीक है तरई में जो है पत्थर छोटे हैं बहुत ही ज़्यादा छोटे हैं और मिट्टी है प्रॉपर यहाँ पे जब पत्थर तूटते हैं तभी मिट्टी बनती है पत्थरों का जब पत्थर जब तूटते हैं जिसको बोलते हैं वैदरिंग यानि जब इनकी खंडित होते हैं तो मिठी बनती है फिर बांगर बांगर में जो मिठी है वो और अच्छी होगी लेकिन खादर से बढ़ी होगी तो सबसे छोटे कंड मिठी के किसमे होंगे चारों में खादर में अब यहाँ पे आप हाइट भी देख सकते हो जो भाभर की उचाई है वो है लगभग उसत उचाई की बात हो रही है यह डेड़ सो से दो सो यह है भाभर की उचाई डेड़ सो से दो सो मीटर और आप देख सकते हो कि जो पहाड होते हैं, वो तो बहुत उंचे होते हैं, जो ग्रेट हिमालिया है, महान हिमालिया है, इनकी ओसन तुचाई लगबग 4000 मीटर के आसपास है, जो मिडल हिमालिया है, लेसर हिमालिया बोलते हैं, मद्ध्य हिमालिया है, इनकी ओसन तुचाई और भी कम है इससे, वो elevation है इसमें दिखाए हुए आपको ये है भाबर उसके बाद 100-500 वाला ये है तरई 50-100 वाला है बांगर और 10-50 वाला है सिरफ खादर ये clear है जानि कि जो हमारे northern plane है भारत के जो उत्री मैदान है उन्हें हम 4 भागों बेबाट सकते हैं भाबर, तरई, वांगर और खादर सबसे पहले बात करते हैं भाबर की इनको डीटेल में पढ़ते हैं उत्तर प्रदेश को मद्दे नजर रखते हैं अब ये देखिए ये कितना पथ्रिला इलाका है बड़े-बड़े पत्थर है जिने हम अंगरेजी में बोलते हैं बोल्डर किया यहाँ पे खेती संभव है यहाँ पे पहाड खतम ही हो रहे हैं ये वो इलाका है भाबर सो जब नदिया है जब वो पहाडों से नीचे जाती है तो अपने साथ बड़े-बड़े पत्थरों को ले जाती है और 8 से 16 किलोमेटर का एक एरिया बनता है जिने शिवालिक की हम धलान बोलते हैं और इसको हम भाबर के नाम से जानते हैं तो पहले महान हिमाले है फिर मद्दे हिमाले है फिर शिवालिक और फिर यहाँ पे आता है भाबर यानि शिवालिक की ढ़लान जहां खतम हो रही है तो इसलिए slope of the शिवालिक यानि शिवालिक की ढ़लान जिसे भाबर की रूप में जानते है अगर हम बात करें उत्तर परदेश राज्ये में तो ये सबसे उत्तरी भाग जो है वहाँ पर एक पत्ली पत्ती के रूप में स्थित है भाबर स्टर तरई शेतर जो है अब मैंने आपको बताया था सबसे उपर भाबर फिर तरई फिर बांगूर और फिर खादर तो तरई के उत्तर में आएगा तो तरई का यह वह है उत्तरी भाग है जहाँ पर कंकड पत्थर और मोटे बालू के निक्षेप मिलते हैं और उन्हें भाबर शेत्र कहा जाता है फिर है तरही तरही वो शेत्र है अब देखेए होता क्या है यहाँ पर इसको ध्यान से देखिए यहाँ पे नदी जो है, यह मिट्टी डाल नहीं रही है, क्योंकि अभी तो मिट्टी बनेगी समझ लीजिए, अभी तो यह पत्थर टूटेंगे, अभी तो जो नदी है उसने अपना एक परत नहीं लीए, अभी तो नदी के अंदर भी आपको पत्थर मिलेंगे, लेकिन जब तरही में नदी आती है तो यहाँ पे नदी का आप सर्फेस देख सकते हो यानि नदी की आप सते देख सकते हो उपर और इसलिए नदी जो है यहाँ पे वो दलदली हो जाती है यहाँ पे नदी और यहाँ पे भूमी जो है वो पार आपी ऑच्छी होती है, अनुकूल होती है तो तरही शेत्र की भूमी सम्टल, नम और दल्दली होती है अब पानी की कोई कमीनी है यहापर क्योंकि जो नदी है वो पानी यहाँ पे ला रही है और इसलिए यहाँ पे ऐसी फसले उपती है जिनमें पानी की मात्रा बहुत ज्यादा चाहिए. विशेश तोर से दो एक तो है गण्णा और दूसरा है चावल. इसलिए उत्तर परदेश में गण्णा और चावल बहुत ज़ादा होता है. गण्णा उत्पादन में उत्तर परदेश नंबर वन है. शुगर केन प्रडक्शन में और चावल में नमबर दो है चावल होता है सबसे ज़्यादा पश्य मंगाल में और दूसरे नमबर पे होता है उत्तर परदेश में तो चावल और गन्ना उत्तर परदेश में कहां हो गाया जाता है तरई के मैधानों में यहां की भूमी समतल, नम और दलदली होती है। यहां पे क्योंकि पानी होता है और यहां पे फसले भी होती हैं तो यहां पे जो वनस्पती है, जो वाइल लाइफ है वो भी देखने को मिलता है। लेकिन बहुत सारे मैदानों में यहां पे जो फॉरेस्ट हैं, जो पेड बग पूर्व से पश्चिन तक फैला है तरई शेत्र अब बात करते हैं बांगर की यह तीसरा है क्या यहाँ पे नई मिट्टी डिपोजिट होती है नया जलोड़क या पुराना जलोड़क तो यह वाला इलाका है नदी तो पहुंचनी रही यहाँ पे तो यह है नदियों के बीच का इलाका यानि यहाँ पे नई मिट्टी नहीं लेके आरी नदी तो यहाँ पे ओल्डर अलूवियम है यानि की पुराना जलोड़क है यहाँ पुराना जलोड़क और जो यह जलोड़क जिस मिट्टी में होता है उसे बोलते हैं जलोड मिरिदा यानि की अंग्रेजी में अ तो उत्तर परदेश में सबसी ज्यादा मिट्टी कुन सी है तो आंसर है जलोडग मिट्टी यानि अलूवियल सोयल और जो यह अलूवियम होता है आप इसे कॉप मिट्टी भी बोल सकते हैं कॉप मिट्टी मतलब जो नदियां अपने साथ भागे लेके आती हैं वो है कॉप, तो कॉप मिट्टी बोल सकते हैं, और भांगर में कॉप जो है वो नया नहीं होता, पुराना ही होता है, लेकिन खादर में जो हम अगला देखेंगे उसमें नया होता है, इस मिट्टी में छोटे-छोटे कंकड और चिकनी मिट्टी के कंड भी मिल सकते हैं, ये उतनी जादा renewable नहीं होती, यानि नदी इसे बार-बार renew नहीं करती, इसका बार-बार change नहीं होता, ये पुरानी पड़ी रहती है, इसलिए ये उपजाओ कम हो जाती है, और ये नदियों से अलग होती है, नदियों से दूर होती है, तो ये एक नदी है और ये एक नदी है, तो ये नदिय कॉप निक्षेपों को बोलते है बंगर ये रिन्यू होता रहता है हर साल नया आता है इसलिए ये ज़्यादा फर्टाइल है और इसमें मिट्टी के कनभी बहुत छोटे है तो ये जो है एकदम नदियों के पास मिलता है in fact in the course of the river and floodplain मिलता है यानि नदियां जहाँ पर जाती है ये उसी एरिया में मिलता है खादर और बहुत ज़्यादा उपजाओ होता है यहाँ पर क्योंकि जो जलोड़ा के वो नया है हर साल तो इसलिए उसमें काफी ज़्यादा खनिज वगारा मिलते है ये वो इलाका है जिसकी मैं बात कर रहा था तरई मैंने का था एक पट्टी के रूप में तो ये है वो पट्टी जिसको आप देख सकते हैं ये तरई का इलाका जो उत्तर परदेश को उत्तर परदेश है मैं उसे तीन भागों में बाढ़ सकता हूँ ये जो बीच वाला इलाका है ये तो है मैदान का इलाका गंगा का मैदान बोलते है जिसे बीच वाला दक्षिन वाला जो है ये डिस्टिक्ट है ललितपूर ललितपूर और ये वाला है सोन भद्र इसके उपर मिर्जापूर बगरा तो ये जो इलाका है ये दक्षन का इलागा इसे बोलते हैं दक्षन के पठार ये है दक्षन का पठार ये बीच में है गंगा का मैदान और सबसे उपर है तरही और भाबर वाला शित्र जो शिवालिक परवत शिणी का एक विस्तार है एक हिस्सा है क्योंकि शिवालिक की ढलान को ही बोलते हैं तरई, भावर और तरई अब ये देखिए सबसे उपर वाला जो एक छोटी पट्टी के रूप में है जिसमें नेपाल से लगे हुए सारे जिले आ जाते हैं जो हम देख चुके हैं साज जिले नेपाल से लगते हैं तो वो सारे इसमें आ जाते हैं भावर और तरई वाले शित्र में इसके अलावा बिजनों और साहरनपूर का कुछ हिस्सा ये सब है हमारा सबसे उत्तर परदेश का उत्तर हिस्सा तो उत्तर परदेश के उत्तर में शिवालिक परवत श्रेणी का विस्तार है उत्तर परदेश के मध्य में गंगा का मैदान है और उत्तर परदेश के दक्षण में विंधय परवत श्रेनी का विस्तार है विंधय परवत श्रेनी जो है मध्य परदेश से आती है दक्षण से उत्तर की तरफ और इसका हिस्सा इसमें भी कुछ न कुछ समाता है इसके अलावा यहाँ पे बुंदेलखंड का पठार है, बागेलखंड का पठार है, यह जो सोन भद्र मिर्जापूर बगारा है, इसमें यह बागेलखंड का पठार है, और जो यह ललितपूर, जहांसी और यह वाला जो इलाका है, यहाँ पे यह बुंदेलखंड का पठार ह का छोटा सा हिस्सा जो है वो पठार है उत्तर प्रदेश का छोटा सा हिस्सा भावर उड़ता रही है उत्तर प्रदेश का सबसे उत्तर वाला लेकिन जातर जो हिस्सा है उत्तर प्रदेश में वो है क्रिशी योग्य जिसे बोलते हैं गंगा का मैदान यह जहां तक लेड़ आपको यह मैंने आपको इसमें वो दिखाया है कि जो western plateau और hill region है यह central plateau और hill region यह basically उत्तर परदेश ही नहीं है इसमें और भी आसपास के राज्ये हैं इसमें हमने यह दिखाया है कि खेती वाले के कौन से हैं जैसे जो गंगा का मैदान है वो भी कई तरह का होता है ये है उपर वाला गंगा का मैदान अपर गंगा का मैदान ये है मद्धे वाला गंगा का मैदान आप जानते हैं गंगा उत्तर प्रदेश में बिजनौर में सबसे पहले गुस्ती है और बलिया से निकल जा ये है पश्चिमी पठार और ये है मध्य पठार वाला इलाका ये याद रखिए जो ये उत्तर परदेश में दक्षिन का जो पठार वाला इलाका है ये प्राए धुविपिय पठार और जो मालवा का पठार है उसी का हिस्सा है मालवा पठार जो है वो मध्य परदेश में है पठार आप जानते हैं क्या होता है, प्लैट्यू, अंग्रेजी में बोलते है प्लैट्यू, देखे, ये तो है पहाड, ठीक है, पहाड, पहाड से छोटी होती है पहाडी, यानि हिल, ये है माउंटेन, ये है हिल, ठीक है, और हिल, ये होता है पठार, जो माउंटेन होता है, जनरली उसमें अगर आप देखें, तो जो उपर का इलाका होता है, वो एक नोक के रूप में होता है, नुकी एक उसमें होता है, यानि उपर चप्टा नहीं होता वो, लेकिन पठार जो है, एक तो उसकी उचाई बहुत कम होती है, जमीन से थोड़ा ही उपर होता है पठार, और ये चप्टा होता है उपर से, तो ये फरक होता है पहाड में और पठार में, ये है प्राकिर्तिक विभाजन उत्तर प्रदेश का, सबसे उपर वाला इलाका कौन सा है, सबसे उत्तरी, भावर और तरही वाला इलाका, शिवाली की धलान वाला इलाका, फिर बीच में गं इसकी मुख्य फसले हैं धान और गन्ना, धान मतलब चावल, और इन दोनों को ही बहुत ज़दा पानी चाहिए, मैदानी शेतर के मुख्य फसल कौन से हैं, गेहू, धान और आलू, ये मैदानी शेतर के मुख्य फसल है, तरही शेतर के दक्षण, वे बुंदेलखन पठारी श करता है, इसके लिए मुझे आपको मैप दिखाना पड़ेगा, उत्तर प्रदेश का, यहाँ पर देखिए, जो ये एरिया है, ये मैदान है, बीच वाला इलाका, तो यहाँ पर जो बिहार और उत्तर प्रदेश का बॉर्डर है, यहाँ पर भैती है नदी, जिसको बोलते है गंडक नदी, और यहाँ पर साहरनपुर से जो घुसती है, यह यमुना नदी, तो अगर मैं बोलूँ कि जो गंगा का मैदान है, इसकी जो पश्चिमी जो रेखा है, पश्चिमी जो बाउंडरी है, वो को निर्धारित कर रहा है, यमुना नदी, और जो पूर्वी बाउं गंडक के पश्चिम में स्थित है मैदानी शित्र, गंडक नदी इधर है पूर्व में, तो इसके पश्चिम में हो गया मैदानी शित्र, और यमुना पश्चिम में है, तो इसके पूर्व में हो गया, तो यमुना और गंडक के बीच का जो इलाका है, वो है मैदानी शित्र इसके अलाबा गंगा, यमुना, घागरा, शारदा, राम गंगा, राप्ती, गंडक द्वारा लाई गई कॉप कीचडवे बालू से बना है मैदानी शेत्र, जो बीच वाला मैदानी शेत्र है उत्तर प्रदेश का वो ये जो नदियां अपने साथ मिट्टी लेके आती हैं कॉ जो प्राचीन कॉप है, नवीन कॉप मतलब खादर, प्राचीन कॉप मतलब बांगर, कीचड़ और बालू से बना है मैदानी शेत्र, कई सारी नदियां यहापे लेके आती हैं अपने साथ जलोड को, गंगा, यमुना, घागरा, हम देख चुके हैं ये जब हमने नदियां पड़ी थी, गंगा, यमुना, घागरा, शारदा, राम गंगा, राप्ती और गंड़करिवर, इसके अलावा, खादर जो शेत्र हैं, उनमें गंगा, यमुना, नदि, द्वारा, आवरण, शय होने से बनते हैं बीहड, बीहड बेसिकली क्या है कि, जो गंगा और यमुना ह कई बार उनसे जो बाड़ वाले लाके होते हैं, वहाँ पे इस तरह बड़े-बड़े रेत के टीले बन जाते हैं, इन्हें हम बीहड बोलते हैं, तो ये खादर शेत्रों में देखे जाते हैं, क्योंकि खादर शेत्र में ही तो बाड़ आती है, बांगुर में तो जो विशाल मैदानी शेत्र है उत्तर परदेश का यानि बीच वाला जो इलाका है उसके दक्षण में जहांसी ललितपुर से सोनभद्र तक फैला है पठारी पहाडी या बुंदेलखंड शेत्र ये काफी इंपोर्टेंट है देखिए ये डाइगराम है इसमें देखिए कि जो ब इलाका आता है बुंदेलखंड में और जो ये वाला इलाका है सोनभद्र तिस्टिक मिर्जापुर तिस्टिक वाला इलाका ये है बागेलखंड दोनों में फरक है बुंदेलखंड और बागेलखंड कई बार बागेलखंड को बुंदेलखंड का ही एक हिस्सा बोल देते है यहाँ पे आप देख सकते हो कि दक्षण में यानि यहाँ पे आजाओ यह ललितपुर, जहांसी, महोबा, हमेरपुर, बांडा, चितरकूट, यह सारे जो डिस्टिक्ट है यह जो पठारी शेत्र है यह है पूरा दक्षणी पठारी शेत्र दक्षणी पठारी शेत्र कहां से कहां तक है, इधर से देखें तो ललितपुर, जहांसी, यह वाला जो इलाका है और इधर से देखें तो सोनभद्र, बड़ा सान है समझना, इस तरह से है यह है ललितपुर, जहांसी वाला इलाका और ये है सोन भद्रोर मिर्जापूर वला इलाका और ये भी सारा पठार है इस तरह से अब बागेलखंड की अगर हम बात करें तो बागेलखंड ये इलाका है जिसमें ये मुखेते आते हैं सोन भद्र मिर्जापूर वगरा मद्य भारत का ये एक शेत्र है बागेल खंड ये है मद्य परदेश राज्य के उत्तर पूर्वी और स्थित है आप देख सकते हो ये मद्य परदेश है ये पूरा ये जो है ये मद्य परदेश है सो इसके उत्तर पूर्वी में स्थित है बागेल खंड और मद्धे परदेश के कौन-कौन से जिले आते हैं इसमें अनुकपूर, रेवा, सतना, शैडोल, सिंधी, उमरिया ये सबाते हैं और उत्तर परदेश का मेंली सोन भद्र का जिला इसमें आता है और पूर्वी इलाबाद का जो शेत्र है वो इसमें आता है पूर्वी इलाबाद और सोन भद्र इसमें आता है और ये है बुंदेलखंड वाला एरिया तो बुंदेलखंड और बागेलखंड में क्या फरक है देखिए जो बुंदेलखंड है उसमें साथ डिस्ट्रिक्ट उत्तर परदेश के हैं और 6 district मद्धे परदेश के हैं यह है बुंदेलखंड अगर आप बुंदेलखंड का map देखें तो यह है तो इसमें उत्तर परदेश के कौन-कौन से 7 जिले आते हैं बुंदेलखंड में बांदा माहोबा बांदा माहोबा जहांसी चित्रकूट ललित्पूर जलाईूँ और हमिरपूर तो उत्तर परदेश के याद रखिए बुंदेलखंड में है 7 जिले और 6 जिले हैं मद्धे परदेश के यह clear है आपको और बुंदेलखंड में ही बागेलखंड मिल जाता है बागेलखंड में मिल ली है सोन पद्र मिर्जापुर में है विंधम, टांडा, कुसेहरा और खंडंजा जलप्रपाथ. मैदानी जो शेत्र है उसकी उचाई कितनी है? 80-300 मीटर. ये कुश्चन आता है काफी, इसको हलके में नहीं लेना चीए. मैदानी शेत्र की धलान कहां से कहां तक है? तो ये उत्तर पश्चिम स दक्षिनपूर्व की ओर है. ये देखिए यहाँ पे. ये है वेस्ट और नौर्थ साहरनपूर वाला एरिया. ये जो है साहरनपूर की नीचे ये है उत्तर पश्चिम वेस्ट और नौर्थ. तो उत्तर पश्चिम से दक्षिनपूर्व की तरफ नीचे की तरफ ढलान है मैदानी शेतर का ढ़ाल जो पहाड़ी एरिया है दक्षिन पठारी जो शेतर है उसकी ओसातु जाई 300 मीटर है लेकिन मिर्जापुर और सोण भद्र में कुछ पहाड़ियां काफी बड़ी है igual Love द्रमें कुछ पहाड़ियां 600 मेटर से भी उची हैं. जो मैदान वाला इलाका था उसकी बाउंडरी कौन सी नदियां बना रही थी? यमुना और गंडक. और जो पठार वाला है, दक्षन पठार, उसकी बाउंडरी कौन बनाता है? उसकी उत्तरी सीमा पर भैती है, गंगा और याद रखिए दक्षन से उत्तर की और उसकी ढाल है और इसलिए जादातर जो नदियां है वो दक्षन से उत्तर की तरह भेती हैं चाहे वो काली सिंध नदी हो चाहे वो चंबल नदी हो चाहे वो बेतवा हो चाहे वो कैन नदी हो ये सारी दक्षन से उत्तर की तरह भेती हैं और फिर ये यमुना और गंगा में मिल जाती है। तो इसकी जो ढाल है वो उत्तर की ओर है धक्षन से। इसकी मुख्य फसल कौन सी है? दलहन, तिलहन वगरा जो है ये इसकी मुख्य फसल है। अब एक बात और याद रखिए, बुंदेलखंड का जो इलाका है ये उत्तरी पहाडों से सबसे दूर है और जो नमी वाली जो मौनसून आती है, वो किसे टकराती है? पहाड से टकराती है? जब भी कोई मौनसून आती है, हवाएं, नमी वाली हवाएं होती है ये तो पहाड स सबसे ज़्यादा है और बुंदेल खंड में सबसे कम है यानि बुंदेल खंड जो इलाका है काफी गरीब माना जाता है काफी पिछड़ा माना जाता है उत्तर परदेश क्योंकि ये पहाडों से सबसे दूर है इसलिए नमी वाली जो मौनसुन जो विंड आती है मौनसुन हवाय जो आती है वो अपनी सारी जो नमी है वो यहीं पे छोड़ देती है पहाड के नीचे तरही में ही यहाँ पे भारी वारिश होती है लेकिन बुंदेल खंड में बिल्कुल बारिश नहीं होती है इसलिए उत्तरपरदेश और मद्यपरदेश की सरकार मिलके केन और बेतवा नदी को जोड़ रहे है जिससे बुंदेल खंड की अलाके में सिजाई हो सके पानी आ सके तो इसका जो पानी है वो किस से किस में जाएगा ये भी समझेए केन और बेतवा दोनों ही यमुना नदी की साहिक नदिया है लेकिन केन नदी में पानी काफी ज़्यादा रहता है बेतवा में कम रहता है तो हम केन और बेतवा को जोड़ रहे हैं जिससे बुंदेल खंड में सिजाई भढ़ सके तो पानी किसे किस में जाएगा? केन का पानी जाएगा बेतवा में. इसमें एक प्रॉब्लम ये है कि केन से बेतवा जब हम नहर से जोड़ेंगे उसे, तो बीच में पढ़ता है पन्ना राश्ट्रिय उद्ध्यान, जो मंद्य प्रदेश में है, पन्ना नेशल पार्क. और इ पेतवा को जोड़ा जाएगा और केन का पानी जाएगा बेतवा में.